नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News eighteen Madhya Pradesh Chhattisgarh के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार हर महीने के आखिरी रविवार को mann ki baat देश के नागरिकों से करते हैं और हर बार mann ki baat के दौरान वे कुछ जानकारियां देते हैं, कुछ साझा करते हैं और कई सारे उपाय लेते हैं, लोगों को प्रोत्साहित भी करते हैं और अपने मन की कई सारी बातें करते हैं। इस बार खास है, बहुत खास है, क्योंकि इंसान को जागरूक करने का काम भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने इस mann ki baat के कार्यक्रम के दौरान किया। देखिए, mann ki baat का एक सौ पंद्रहवां एपिसोड था और ना जाने कितने एपिसोड्स में उन्होंने कई सारी चर्चाएं की होंगी, लेकिन आज जो चर्चा थी वो बेहद ही महत्वपूर्ण, आपको सतर्क और सावधान करने वाली चर्चा थी। आपने एक शब्द सुना होगा पिछले कुछ दिनों से लगातार, Digital Arrest. Madhya Pradesh, Chhattisgarh और इसके अलावा अन्य राज्यों में भी, यानी कि पूरे देश में Digital Arrest की जो खबरें हैं वो लगातार सामने आ रही हैं। इसमें एक व्यक्ति को डिजिटली तरीके से कैद कर दिया जाता है उसी के घर में या फिर उसी के दफ्तर में, और उसके बाद उससे मनमानी रकम वसूली जाती है। आप जानकर हैरान होंगे और आपने देखा भी होगा खबरों में, क्योंकि News eighteen लगातार ऐसी खबरों को कवर करता है ताकि लोग जागरूक रहें, सावधान रहें, जिसमें पढ़े लिखे व्यक्तियों को निशाना बनाया जाता है। इसमें कई सारे ऐसे लोग थे जो कि रिटायर्ड ऑफिसर थे, रिटायर्ड पुलिसकर्मी थे, डॉक्टर्स थे, बड़े बड़े व्यापारी थे जो कि काफी पढ़े लिखे थे। अब वो भी इनके निशाने पर थे जो ठग ऑनलाइन तरीके से लोगों को डिजिटल पहले अरेस्ट करते हैं, किसी भी तरीके का डर बताते हैं और उसके बाद रकम वसूलते हैं और लोग रकम दे भी देते हैं। कुछ देर बाद जब उन्हें एहसास होता है कि शायद उनके पास कोई ठगी उनके साथ हो गई है, उसके बाद शिकायत की जाती है। लेकिन इस शिकायत के पहले अगर थोड़ा सा दिमाग दौड़ा लिया जाए तो Digital Arrest से बचा जा सकता है। आज इसी मुद्दे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के नागरिकों से बातचीत की और ये समझाया कि आखिरकार आप कैसे बच सकते हैं, सतर्क रहना कितना अनिवार्य है ताकि आप इस तरीके की घटनाओं से बच सकें।
हेलो,
सर नमस्ते सर।
नमस्ते।
सर बोलिए सर।
देखिए, ये जो आपने एफ I R number मुझे सेंड किया है, इस नंबर के खिलाफ सेवनटीन कंप्लेंट्स हमारे पास। आप ये नंबर यूज कर रहे हैं?
मैंने नहीं यूज करता हूँ सर।
अभी कहाँ से बात कर रहे हो?
सर कर्नाटका सर, वो मैं घर में हूँ सर.
ओके, इसके लिए आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए, फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, अभी मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूँ, ये आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है।
Yes sir.
आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए ताकि ये नंबर ब्लॉक कर दिया जाए। ओके,
Yes sir, yes sir, yes sir.
अब बताइएगा मैं किसके साथ बात कर रहा हूँ। अपना आधार कार्ड मुझे शो कीजिएगा वेरीफाई करने के लिए, दिखाइएगा।
सर अब मेरे पास अभी नहीं है sir Aadhaar card sir, please sir.
Phone आपके फोन में है?
नहीं सर।
फोन में आधार कार्ड की पिक्चर नहीं है आपके पास?
नहीं है सर।
नंबर याद है आपको?
सर नहीं है सर, नंबर भी याद नहीं है सर।
हमने सिर्फ वेरीफाई करना है, ओके? वेरीफाई करने के लिए।
नहीं सर।
आप डरिए ना, डरिए ना। अगर आपने कुछ नहीं किया तो आप डरिए ना।
हाँ सर, हाँ सर।
अगर आपके पास आधार कार्ड है तो मुझे दिखा दीजिए वेरीफाई करने के लिए।
नहीं सर, नहीं सर, मैं ब- गांव को आया था सर, घ- घर में है सर।
ओके, कमिंग। जय हिंद। इस व्यक्ति के वन साइड वीडियो का रिकॉर्ड करो as per the protocol, okay?
देखिए, एक सौ पंद्रहवां एपिसोड हमेशा सबके लिए यादगार रहने वाला है। डिजिटल अरेस्ट को लेकर उन्होंने जो लोगों की गाड़ी कमाई को लूट लिया जाता है, जिस तरीके से लोगों को बर्बाद कर दिया जाता है, क्योंकि इसके बाद साइबर टीम काम जरूर करती है, कोशिश करती है पकड़ने के, लेकिन ये इतने शातिर ठग हैं जो देश के किसी भी कोने में या देश के बाहर किसी भी कोने में बैठकर ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि पहले ये लोग आपकी पूरी रैकी कर लेते हैं, आपके बारे में पूरी जानकारी जुटा लेते हैं, और उन्होंने बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स को उठाया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया पर आजकल सभी लोग हैं, ज़्यादातर चीज़ें अपनी शेयर भी कर देते हैं कि बच्चे कहाँ पर रहते हैं, पेरेंट्स कहाँ पर रह रहे हैं, भाई बहन कहाँ पर हैं और किस तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, कहाँ से उनका आना जाना लगा रहता है। कई लोग तो ब्लॉग भी देते हैं, मिनी ब्लॉग्स देते हैं। सोशल मीडिया पर लोग बहुत तेज़ी से एक्टिव हैं और जो ठग हैं, जो साइबर ठग हैं, वो एक्टिव हैं इन लोगों के लिए जो अपनी पल पल की जानकारी सोशल मीडिया पर साझा करते हैं। और ऐसे लोग, उनके पेरेंट्स जो जिनको कुछ नॉलेज नहीं होता है, वो लोग निशाना बन जाते हैं। देखिए, कई सारी ऐसी खबरें सामने आई हैं जब मुंबई में एक बच्चा रह रहा है, पढ़ाई कर रहा है, उनके पेरेंट्स को कॉल जाता है मध्य प्रदेश में ये बोल करके कि आपके बच्चे को पकड़ लिया गया है और आप उससे कोई बात नहीं कर सकते हैं, आपको लगातार लाइन पर बने रहना पड़ेगा क्योंकि आपका बच्चा किसी बहुत गंभीर अपराध में पकड़ा गया है। पेरेंट्स डर जाते हैं और वो लगातार उनके कांटेक्ट में बने रहते हैं और उस केस को रफा दफा करने के लिए, उनके बच्चे को बचाने के लिए भारी मोटी रकम भी दे देते हैं और इस तरीके से डिजिटल अरेस्ट कर लिया जाता है, जिससे आगाह करते हुए आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी mann ki baat में सभी को सचेत किया है, सावधान किया है। देखिए, डिजिटल अरेस्ट के अलावा और भी कई सारे पॉइंट्स पर उन्होंने अपनी राय रखी, अपनी बात रखी, लोगों से mann ki baat की है, लेकिन जो डिजिटल अरेस्ट का मुद्दा है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है हम सभी के लिए। हम सभी के लिए पता ही नहीं चल पाता है कि आखिरकार हमारे साथ हो क्या रहा है। एक आखिरी में आपके साथ साझा भी करेंगे हम अपना अनुभव जो कि हुआ है। देखिए, प्रधानमंत्री ने कहा कि डिजिटल अरेस्ट के अरेस्ट के तहत फ्रॉड किया जाता है, गाड़ी कमाई लूटी जाती है और इस दौरान आपके अंदर एक डर पैदा कर दिया जाता है। ऑनलाइन ये कहा जाता है कि ये करिए, वो करिए, पैसे दीजिए, यहाँ अकाउंट में दीजिए, और एक अकाउंट में नहीं कई सारे अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करवा लिए जाते हैं। अगर आप घर से बाहर जा भी रहे हैं बैंक में या ए टी एम में, तो भी आपको लगातार लाइन पर रखा जाता है ताकि आप भूल कर भी ऐसा कुछ कदम ना उठाएं जिससे उनका भंडाफोड़ हो सके। और उसके बाद ये सारा फ्रॉड हो चुका होता है, तब जाकर आपको जानकारी मिलती है कि आपके साथ कुछ हुआ है। देखिए, प्रधानमंत्री ने कहा कि तीन चरणों में आप समझ सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा कोई भी फेक कॉल आता है तो पहले आपको रुकना है, सोचना है, फिर एक्शन लेना है। कोई भी अनजाना कॉल आता है, किसी नौकरी से संबंधित आता है, किसी धमकी से संबंधित आता है, क्योंकि उन्होंने ये भी बताया है कि किसी भी कोई भी सरकारी एजेंसी, कोई भी पुलिस अधिकारी आपको कोई कॉल करके कभी ये जानकारी नहीं देते कि आप पकड़े गए हैं, आपके साथ ये होने वाला है, वरना आप ऐसा करिए, वरना आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। कभी भी ऐसा नहीं होता है। कोई भी सरकारी कर्मचारी, अधिकारी, एजेंसियां आपको डर नहीं दिखाती हैं, वो डायरेक्ट क्विक एक्शन लेती हैं। और अगर इस तरीके की चीज़ आपके साथ हो रही है तो पहले आपको रुकना है, सोचना है। जब भी आपको कोई फोन करे, कुछ भी बताने से पहले, कोई भी जानकारी देने से पहले आपको एक बार सोचना है कि आखिरकार आपको करना क्या चाहिए। दूसरा है, सोचो कि एजेंसी फोन पर ना तो कोई पूछताछ करती है, ना कोई सरकारी अधिकारी पूछताछ करता है, ना कोई इस तरीके से धमकी देता है, ना ही अरेस्ट की बात कहता है। ये सब आपको सोचना होगा, रुकना है, सोचना है और उसके बाद तुरंत एक्शन लेना है, क्योंकि ये चीजें तुरंत समझ में आ जाती हैं अगर आप सचेत हैं, सतर्क हैं। और राष्ट्रीय साइबर हेल्पलाइन नंबर है वन नाइन थ्री जीरो, एक नौ तीन शून्य, इस पर आपको तुरंत कॉल करना है। फ्रॉड होने से बचने के लिए तुरंत आपको एक्शन लेना है, तभी आप इससे बच सकते हैं। वरना आज के ज़माने में जिस तरीके से बहुत तेज़ी से पढ़े लिखे लोगों को भी डिजिटली तरीके से अरेस्ट करके उनसे ठगी की जा रही है, ये अब धीरे धीरे मामले बढ़ते जा रहे हैं और ये इस कदर तक हो चुके हैं कि करोड़ों करोड़ों रुपए ट्रांसफ़र करवा लिए जाते हैं खाते से और बाद में फ्रॉड का कोई सुराग तक नहीं लग पाता है। यही कारण है कि इस बार प्रधानमंत्री ने अपने देश के नागरिकों को जागरूक करने के लिए डिजिटल अरेस्ट पर सबसे ज्यादा फोकस किया। उन्होंने अपनी mann ki baat के दौरान रुकना है, सोचना है और एक्शन लेना है। इन तीन पॉइंट्स पर आपने गौर किया। और साथ ही साथ जैसे कि हमने बताया आपको कि देश के अंदर कई सारे नई नई उपलब्धियां हासिल की जा रही हैं। युवा खासतौर पर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, चाहे वो सोशल मीडिया का ज़माना हो, चाहे वो एनिमेटेड हो। और उन्होंने एक चीज़ और कही है, उन्होंने देखिए आप इस समय हमारे देश के अंदर ए आई का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की बात की जा रही है, इससे भी थोड़ा सा अलर्ट रहना है, क्योंकि किस तरीके से गलत फोटोशॉप्स कर लिए जाते हैं, वीडियोस एडिट कर लिए जाते हैं और इसकी वजह से लोगों की छवि धूमिल करी की जाती है। इससे भी थोड़ा सचेत रहकर ही किसी भी तरीके से इस्तेमाल करना, यानी कि ए आई की जो कमियां हैं इसको लेकर भी प्रधानमंत्री ने चेताया है। और देश में क्रिएटिविटी की लहर चल रही है, क्योंकि एक सबसे खास किरदार है, आपने देखा होगा ऑनलाइन, नाम है मोटू और पतलू।
साथ ही छोटा भीम, कृष्णा, ये तमाम जो टीवी सीरियल से काफ़ी लोकप्रिय हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हैं, लोग इन्हें बहुत पसंद करते हैं। भारत देश ही नहीं बल्कि देश के बाहर भी ये बड़ी स्तर पर देखे जाते हैं। बहुत बड़े फैन फॉलोइंग्स हैं जो देश के कोने कोने से तो हैं ही, लेकिन विदेशों में भी इनके जो बच्चे हैं इनको बहुत पसंद करते हैं देखना। एनिमेशन की दुनिया में भारत ने एक नई क्रांति लेकर आई है। यहाँ बने एनिमेटेड वीडियोस को दुनिया भर में बहुत पसंद किया जाता है। आप ये देखिए, इनको अलग अलग लैंग्वेजेस में भी दिया जाने लगा है। हिंदी के अलावा और भी कई भाषाओं में अलग अलग देशों के हिसाब से दिया जाता है ताकि इसकी जो लोकप्रियता है वो बढ़े और इन किरदारों से लोग अब वाकिफ होने लगे हैं। और एनिमेशन की दुनिया को लेकर उन्होंने काफ़ी सराहा है और इसमें बहुत नई उपलब्धि जो भारत देश गढ़ता जा रहा है इसको लेकर भी उन्होंने काफ़ी खुशी व्यक्त की है। इस तरीके से तमाम मुद्दों को लेकर बातचीत तो प्रधानमंत्री ने की ही है, लेकिन जो सबसे गहरा मुद्दा था, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था, वो था डिजिटल अरेस्ट से कैसे बचा जा सकता है। आप जानकारी ले रहे हैं News eighteen के माध्यम से और आपको ये जानकारी लोगों तक पहुंचानी भी है। इस वीडियो को आपको शेयर करना है ताकि लोग सुने, समझें और ये जाने कि आखिरकार देश के प्रधानमंत्री को क्यों सचेत करना पड़ा। अपनी Mann ki baat कार्यक्रम के दौरान उन्हें जागरूक करना पड़ा लोगों को और सावधान करने की जरूरत आन पड़ी, क्योंकि ये एक ऐसा आ, मुद्दा बन चुका है जिसमें हर व्यक्ति, खास तौर पर पढ़ा लिखा व्यक्ति अब इसके जद में आने लगे हैं। तो आपको आप क्या सोचते हैं इस पूरे मुद्दे को लेकर, Mann ki baat को लेकर, साथ ही साथ डिजिटल अरेस्ट को लेकर जिस तरीके से चिंता व्यक्त की है पीएम ने, इसे लेकर ज़रूर आप कमेंट करके साझा करिए। और बाकी तमाम खबरों के लिए आप News eighteen M P Chhattisgarh के साथ बने रहिए। नमस्कार।